एवरीवन, एक्सरसाइज 6.5 का ये क्वेश्चन नंबर 8 है। इसमें कह रहा है इन द फॉलोइंग फिगर, ये फिगर दिया हुआ है, ठीक है, इसमें जो है ये फिगर दिया हुआ है। In the following figure O is a point in the inter, interior of a triangle ABC. ABC एक ट्रायंगल है जिसका ओ एक इंटीरियर पॉइंट है, मतलब अंदर में एक पॉइंट है। तो जिसमें ओ डी जो है परपेंडिकुलर बी सी, देखो ओ डी जो है ये बी सी पर परपेंडिकुलर है। और उसके बाद क्या कह रहा है, जो ए ओ ई जो है वो ए सी पर परपेंडिकुलर है, ओ ई जो है ए सी पर परपेंडिकुलर है, और ए सी जो है अम, अम, और ओ एफ, ओ एफ जो है वो ए बी पर परपेंडिकुलर है। ऐसा फिगर दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ तो, तो फिगर ही कह रहा है। उसके बाद कह रहा है सो that, पहला क्वेश्चन ये है जी ए ओ का स्क्वायर, देखो ए ओ का स्क्वायर, तो मैं क्या करूंगा ए और ओ को यहाँ पर मिला देता हूँ। जो प्रूफ करने के लिए कह रहा है इसमें वो आप इसे मिला दो यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि अगर प्रूफ करने के लिए कह रहा है तो ये ट्रायंगल तो हमें चाहिए ही। ये इन दोनों को मैंने क्या करा, मिला दिया। ए ओ का स्क्वायर ओ बी का स्क्वायर है, तो ये ओ बी को भी मैं मिला दूंगा, ठीक है, ये ओ बी को भी आप मिला दो। ये जो है गाइस बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, आप इसे अगर ध्यान से समझोगे अगर आप तो इजीली समझ में आ जाएगा। ओ सी का स्क्वायर है, तो यहाँ से आपको क्या करना है, ओ सी का, ओ सी को भी आपको मिला देना है। तो आपने क्या करा, ओ सी को भी मिला दिया, ठीक है। तो आ, कह रहा है जो ए ओ का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर प्लस ओ सी का square equal to O D का स्क्वायर प्लस ओ ई का स्क्वायर और माइनस ओ एफ का square equal to A F का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर प्लस सी ई का स्क्वायर करना है। तो देखो सबसे पहले आपको ये थोड़ा सा बड़ा आपको लग रहा है, आपको लग रहा होगा तो कितना हार्ड है, ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत ही ईजी सा स्टेप है। देखो सबसे पहला पार्ट जो है आपको ये चीज़ प्रूव करना है, तो आप ये यहाँ पर लिख लेना, मैं यहाँ पर नहीं लिख रहा हूँ। देखो तो इसमें सबसे पहले क्या करना आपको, सबसे पहले देखो ये इन तीनों को आप ध्यान में रखो, इन तीनों को ध्यान में रखो, इन तीनों का स्क्वायर निकालो। तो ये तो Pythagoras Theorem से ही होगा। देखो अगर ये परपेंडिकुलर है तो यहाँ भी 90, यहाँ भी 90, यहाँ भी 90, यहाँ भी 90 बनेगा, यहाँ भी परपेंडिकुलर, यहाँ भी परपेंडिकुलर बनेगा, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझ में आ गया होगा। अब देखो सबसे पहले ए ओ का स्क्वायर है, तो ए ओ का स्क्वायर है, ए ओ का स्क्वायर, ठीक है। तो ए ओ का स्क्वायर आप कैसे इसमें निकालोगे, तो इसमें Pythagoras Theorem लगाना पड़ेगा, चाहे तो ये ट्रायंगल लो चाहे तो ये ट्रायंगल लो, इन दोनों में से कोई एक ट्रायंगल लेना पड़ेगा। तो दोनों में से, क्योंकि इसका भी हाइपोटेनस यही है और इस ट्रायंगल का भी हाइपोटेनस यही है, है ना, यही है हाइपोटेनस इसका, तो दोनों से निकल जाएगा। लेकिन बात ये है, क्वेश्चन इसमें ये है जो इसमें से मैं लूँ कौन सा ट्रायंगल, चाहे ये लूँ या ये लूँ, है ना। तो इसमें हमें जो है आपको इसके लिए एक चीज़ प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। क्या, देखो अगर आप ए एफ ओ लेते, लेते हो triangle, triangle A F O में ध्यान से देखो, ट्रायंगल ए एफ ओ अगर लेते हो तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, ए ओ का square equal to A F का स्क्वायर ठीक है, ए एफ का स्क्वायर और ओ एफ का स्क्वायर प्लस आ जाएगा आपका ओ एफ का स्क्वायर, ठीक है। अगर आप इस, अभी तो ये वाला ट्रायंगल लिया था, अभी अगर मैं ये वाला ट्रायंगल लिया ए ओ ई अगर लूँ मैं, अगर मैं ट्रायंगल लूँ ए ओ ई, तो इस ट्रायंगल में क्या हो जाएगा आपका, देखो ए ओ का स्क्वायर ये हाइपोटेनस है, उसके बाद ए ई का square equal to A E का स्क्वायर और प्लस ओ ई का स्क्वायर। ये Pythagoras Theorem से दोनों हो रहा है, है ना, दोनों ही ट्रायंगल हम ले सकते हैं। तो इसमें क्या है, तो ये दोनों अब लेकिन हमें लेना कौन सा है, इसमें से लेना कौन सा है, अब इसके लिए देखो आप इसके, इसमें देखो पूरे पार्ट में देखो, या मैं पहला देखो ए ओ का स्क्वायर देखो इधर जो आर एस एस में है ए एफ का स्क्वायर प्लस ओ एफ का स्क्वायर, इसमें आपको कहीं दिख रहा है ए एफ का स्क्वायर, ठीक है ये तो दिख रहा है, और ओ एफ का, ये ओ एफ का भी स्क्वायर दिख रहा है, मतलब इसका ये दोनों पार्ट जो है इसमें है। अगर दूसरे का, दूसरे की अगर मैं बात करूं तो ए ओ का स्क्वायर है यहाँ पर, हाँ, और ए ई का स्क्वायर प्लस ओ ई का स्क्वायर, इसमें देखो ए ई का स्क्वायर है कहीं भी, ए ई का स्क्वायर बिल्कुल कहीं नहीं है, और ओ ई का, ओ ई का स्क्वायर तो है, तो सिर्फ एक से नहीं है, जिसमें ये दोनों पार्ट होगा वो वाला ट्रायंगल लेंगे। तो हमें कौन सा ट्रायंगल लेना है, triangle A F O, A F O लेना है हमें ट्रायंगल। तो यहां पर मैं लिखूंगा in triangle A F O, in triangle A F O, ठीक है। ए एफ ओ में क्या हो जाएगा, by Pythagoras theorem P T, मैं लिख देता हूं by P T, Pythagoras theorem. Pythagoras theorem से आप क्या लिख सकते हो, अभी मैंने यहां पर लिखा था ए ओ का स्क्वायर, ए ओ का square equal to A F का स्क्वायर, ये वाला ट्रायंगल लेना है इसमें, ये वाला, ठीक है। ए एफ देखो ए ओ का स्क्वायर हाइपोटेनस का स्क्वायर प्लस ए एफ का स्क्वायर और प्लस ओ एफ का स्क्वायर प्लस हो जाएगा ओ एफ का स्क्वायर, ठीक है। ये आ गया आपका इस ट्रायंगल से। तो इसको आप क्या करो, यहाँ पर ऐसे ही रहने दो, ठीक है। आप इसको यहाँ पर इक्वेशन फर्स्ट लेट कर लो। सिमिलरली क्या हो जाएगा, अब जो है ओ बी का स्क्वायर, तो ओ बी का स्क्वायर यानी कि इसमें ये ट्रायंगल भी हो सकता है और ये भी हो सकता है। तो इतना मैं बार बार सब में करके नहीं दिखाऊंगा, बस इसमें मैं आपको समझा देता हूँ। तो ओ बी का स्क्वायर जो है इसमें से कौन सा, ये ट्रायंगल लूँ या ये ट्रायंगल लूँ, तो आप ध्यान से देखो ओ बी का स्क्वायर अगर आप ये ट्रायंगल लेते हो तो ओ एफ का स्क्वायर और बी एफ का स्क्वायर होता है। तो इसमें ओ एफ है, ओ एफ है, और इसमें बी एफ, बी एफ तो नहीं है, तो यानी कि ये ट्रायंगल तो होगा नहीं, है ना। तो ये ट्रायंगल देखो आप, ओ एफ का स्क्वायर, ओ डी का स्क्वायर और बी डी का स्क्वायर, ओ डी का स्क्वायर और बी डी का स्क्वायर है, तो यानी कि इसमें से हमें ये वाला ट्रायंगल लेना पड़ेगा, ठीक है। तो आप लिखोगे in triangle B D O, देखो B D O by Pythagoras theorem, P T मतलब Pythagoras Theorem, आप फुल फॉर्म में लिखना, मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा है। तो देखो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें हो जाएगा ओ बी का स्क्वायर, ओ बी का स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, ओ डी का स्क्वायर ओ डी का स्क्वायर और प्लस बी डी का स्क्वायर। Pythagoras Theorem से हो गया, इसे आप इक्वेशन टू लेट कर लो, ठीक है। सिमिलरली अब क्या है, ओसी का स्क्वायर, तो ओसी आप देखो ये रहा ओसी, ओसी का स्क्वायर आप डिपेंड ये करता है इसमें ये ट्रायंगल लूं या ये ट्रायंगल लूं। तो आप देखो अगर आप ये ट्रायंगल लेते हो तो ओडी का स्क्वायर और प्लस डीसी का स्क्वायर हो जाएगा, तो ओडी का स्क्वायर तो है और डीसी, डीसी या सीडी इसमें नहीं है, तो यानी कि ये वाला ट्रायंगल नहीं होगा। तो इस, इस ट्रायंगल में देखता हूँ ओई का स्क्वायर, ओई का स्क्वायर और सीई का स्क्वायर, तो ओई का स्क्वायर और सी का स्क्वायर आ रहा है, यानी कि इसमें ये वाला ट्रायंगल आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। ये चीजें आप ध्यान से लेना रखना। तो इन ट्रायंगल सीईओ आप लिखोगे यहां पर in triangle CEO, in triangle CEO में, ठीक है, in triangle CEO by Pythagoras theorem, तो क्या हो जाएगा इसमें हो जाएगा आपका ओसी का स्क्वायर, ओसी का स्क्वायर इक्वल टू, देखो ओसी का स्क्वायर इक्वल टू ओई का स्क्वायर, ओई का स्क्वायर प्लस सीई का स्क्वायर, ठीक है। यहां तक लिख दिया आपने, इसे इक्वेशन थर्ड लेट कर लो। अब आपको क्या करना है, तीनों इक्वेशन को क्या कर देना है, सम कर देना है, ऐड कर देना है। तीनों इक्वेशन को ऐड कर दोगे आपका आंसर सॉल्व हो जाएगा। तो मैं यहां पर लिखता हूं adding equation first, second and third we have. सारे इक्वेशन को आप क्या कर लो, ऐड कर लो। तो ऐड अगर आप करोगे तो एलएचएस को एलएचएस से ऐड करो, तो एओ का स्क्वायर, दशा यहाँ पर एओ है और आपको यहाँ पर ओ ए मैंने लिख रखा है, तो कोई बात नहीं है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, एओ लिखो या ओ ए लिखो। तो मैं यहाँ पर ओ ए ही लिख देता हूँ। देखो ओ ए का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर और प्लस ओ सी का स्क्वायर इक्वल टू, इसके एल एच एस तो हो गया, आर एच एस जोड़ो, आर एच एस को भी ऐड करना है, तो ये आ जाएगा ए एफ का स्क्वायर प्लस ओ एफ का स्क्वायर प्लस ओ डी का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर प्लस ओ ई का स्क्वायर और प्लस सी ई का स्क्वायर, ठीक है। बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है ये, ठीक है। अब आपको सवाल आपका सॉल्व हो चुका है, ठीक है। अब आपको करना क्या है इसमें, देखो इधर का ये तीनों पार्ट तो आ ही गया है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में था, ये देखो ए ओ का स्क्वायर, ए ओ का स्क्वायर आ गया है, ओ बी का स्क्वायर भी आ गया है, ठीक है, ओ सी का भी स्क्वायर आ गया है। अब इसमें क्या है, ओ डी का स्क्वायर, तो ये ओ डी को आपको क्या करना है, ओ डी को इधर माइनस में शिफ्ट कर देना है, ठीक है। उसके बाद ओ ई को भी, ये रहा ओ ई, इसको भी आपको माइनस में इधर शिफ्ट कर देना है, और ओ एफ का स्क्वायर और ओ एफ, ये रहा ओ एफ का स्क्वायर, इन तीनों को आपको इधर शिफ्ट कर दो, तो ये आ, आपका आंसर आ जाएगा। कैसे, देखो ओ ए का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर प्लस ओ सी का स्क्वायर, ठीक है, माइनस में ओ डी को इधर शिफ्ट कर लो, ओ डी का स्क्वायर, फिर ये ओ ई को भी इधर शिफ्ट करना तो माइनस ओ ई का स्क्वायर हो जाएगा, फिर ओ एफ को भी शिफ्ट करना है तो माइनस ओ एफ का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब रह कौन सा गया, एक ये रह गया, एक ये रह गया और एक ये रह गया, यही तीनों रह गया ना। तो अब लिख दो यहाँ पर ए एफ का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर और प्लस सी ई का स्क्वायर, ठीक है। और आप क्वेश्चन को देखो, आपको यही फर्स्ट पार्ट में आपको क्या करना था, प्रूव्ड करना था, जो हमारा हो गया है, यहाँ पर हो गया प्रूव्ड। तो बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन था, हार्ड तो था नहीं, बहुत ईजी था। बस आपको ये ट्रायंगल की इसमें प्रॉब्लम होती है जो कौन सा ट्रायंगल आप लोगे तब आपका जाकर के प्रूफ होगा। तो फर्स्ट पार्ट तो हो गया, इसका सेकेंड पार्ट जो है ये रहा, सेकेंड पार्ट भी बहुत ही ईजी सा है और ये फर्स्ट पार्ट से ही आपका सॉल्व हो जाएगा। तो देखो सबसे पहले सेकेंड पार्ट जो है मैं आपको यहाँ पर लिख देता हूँ सेकेंड पार्ट, ठीक है। सेकेंड पार्ट मैं यहाँ पर कराता हूँ। सेकेंड पार्ट में आपको प्रूफ करना है ए एफ का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर प्लस सी ई का स्क्वायर इक्वल टू है ए ई का स्क्वायर, ए ई का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर, ठीक है, और प्लस बी एफ का स्क्वायर, ठीक है। ये चीज़ें आपको प्रूफ करना है से, सेकेंड पार्ट में। तो आप देखो सबसे पहले आप इन तीन चीज को ध्यान में रखो, ये तीनों ए एफ का स्क्वायर, बी डी का स्क्वायर और सी ई का स्क्वायर, ठीक है। तो ए एफ का स्क्वायर आप ध्यान से देखो, जो इक्वेशन फर्स्ट था हमारा, देखो इक्वेशन फर्स्ट में ए एफ का स्क्वायर आपका निकल जाएगा, ए एफ का स्क्वायर यहां से निकल जाएगा, बी डी का स्क्वायर यहां से निकल जाएगा और सी ई का स्क्वायर इस इक्वेशन थर्ड से निकल जाएगा, ठीक है। ये इक्वेशन फर्स्ट सेकंड थर्ड जो हमने लेट कर रखा है इसी से आपका आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहले लिखता हूं फ्रॉम फर्स्ट, यहाँ देखो इसको करने का तरीका क्या है, मैं लिखूंगा from equation first. Equation first जो है हमारा वो है ए ओ का स्क्वायर, ए ओ का स्क्वायर और इक्वल में है ए एफ का स्क्वायर और प्लस ओ एफ का स्क्वायर, ये है। तो यहां से जो आपका, आपको क्या निकालना है, यहां पर देखो ध्यान से देखो ए एफ का स्क्वायर, तो यहां से ए एफ का स्क्वायर क्या निकल जाएगा, देखो आप ए ओ का, ए ओ का स्क्वायर अगर आप करोगे तो ये ओ एफ इधर, इधर शिफ्ट कर दो, ओ एफ का स्क्वायर हो जाएगा इक्वल टू आ जाएगा ए एफ का स्क्वायर। तो ए एफ यहां से निकल गया आपको, इसे आप रीअरेंज करके लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसे रीअरेंज करके ऐसे भी लिख सकते हो ना, ए एफ का स्क्वायर जो है वो हो गया आपका ए ओ का स्क्वायर और माइनस ओ एफ का स्क्वायर हो गया, ठीक है। ये हो गया आपका, आप इसे इक्वेशन फोर्थ लेट कर लो, ठीक है, थर्ड तक आपने मान रखा है, ये से इसे फोर्थ कर लो। अब आप क्या करोगे, from equation two, equation two से चलो आप, इक्वेशन टू है आपका, इक्वेशन टू है, इक्वेशन टू क्या है, इसे ऐसे रहने दो, इक्वेशन टू है ओ बी का स्क्वायर, मैं यहां पर लिख देता हूं ओ बी का स्क्वायर इक्वल टू ओ डी का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर, ठीक है, यह है इक्वेशन टू। तो इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको देखो बी डी का वैल्यू निकालना है, ऊपर देखो आप क्या प्रूफ करना है, बी डी, तो बी डी का वैल्यू निकालना है, तो इसमें से बी डी का वैल्यू ये आसानी से निकल जाएगा, तो यहाँ से बी डी का स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा ओ बी का स्क्वायर और माइनस ओ डी का स्क्वायर, ठीक है, ये आ गया। तो ये आ गया आपका equation fifth, equation fifth let कर लो। सिमिलरली फ्रॉम Equation third, equation third है आपका, इक्वेशन थर्ड है ओ सी का स्क्वायर इक्वल टू ओ ई का स्क्वायर प्लस सी ई का स्क्वायर, ठीक है। ये है। अब देखो इसमें आपको सी ई का वैल्यू निकालना है, तो यहाँ से सी ई का वैल्यू आपको निकल जाएगा। तो यहाँ से देखो सी ई का स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा, ओ सी का स्क्वायर माइनस ओ ई का स्क्वायर। सी का स्क्वायर मतलब ओ सी का स्क्वायर, इसको इधर शिफ्ट करोगे तो माइनस ओ ई का स्क्वायर। ये आ गया आपका इक्वेशन सिक्स्थ, ठीक है। अब देखो ये तीनों जो है प्लस के फॉर्म में है, ये ए एफ बी डी और सी ई जो है ये प्लस के फॉर्म में है, तो आप तीनों इक्वेशन को क्या करो, प्लस कर दो। आप लिखोगे यहाँ पर from equation fourth plus fifth plus sixth, ठीक है, we get. तो एल एच एस को एल एच एस से जोड़ो, ए एफ का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर और प्लस सी ई का स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा ए ओ का स्क्वायर माइनस ओ एफ का स्क्वायर, फिर प्लस ओ बी का स्क्वायर माइनस ओ डी का स्क्वायर और प्लस ओ सी का स्क्वायर और माइनस ओ ई का स्क्वायर, ठीक है। अब देखो क्या करना है, अब इसमें आपको एक स्टेप और समझना है, इस फिगर में समझना है, ठीक है। ये जो फिगर है ये ऐसे है, ठीक है। अब आप इस फिगर में समझो, एक स्टेप है बस जो इम्पोर्टेंट स्टेप है यहाँ पर, देखो ध्यान से देखो। आपको क्या करना है, एल एच एस वाला पार्ट तो आपका आ गया है, ठीक है। देखो सी ई का स्क्वायर यहाँ तक तो आ गया है, बस आर एच एस में जो है ना सब में प्लस में है और इसमें तीन ही है और इधर जो है ना छः है, एक दो तीन चार पाँच छः पार्ट है इधर। तो आपको बस आर एच एस में ही चेंज करना है। और आर एच एस में क्या चेंज होगा, सबसे पहले आप एल एच एस लिख लो। यहाँ पर एल एच एस आप मैं लिख देता हूँ, ए एफ का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर प्लस सी ई का स्क्वायर इक्वल टू, अब देखो यहाँ पर ए ओ का स्क्वायर माइनस ओ एफ का स्क्वायर, अगर मैं ए ओ का स्क्वायर और माइनस ओ एफ का स्क्वायर करूँ, देखो ए ओ का स्क्वायर माइनस ओ एफ का स्क्वायर, तो ये ए एफ का ही स्क्वायर आ रहा है। तो ऐसा करने से तो यहाँ पर सवाल हमारा सॉल्व होगा नहीं, ठीक है। तो हमें इसमें क्या करना पड़ेगा, इसमें आपको थोड़ा सा इसका कॉम्बिनेशन ढूंढो दूसरा, ताकि हमारा क्या आ जाए, दूसरा चीज़ आ जाए। देखो इधर जो है हमें, इधर जो है हमें ए एफ लाना था, है ना, इधर जो है हमें तीन ही स्टेप लाना है। देखो ए एफ, ए ई का स्क्वायर, सी डी का स्क्वायर और बी एफ का स्क्वायर, देखो ना ए ई लाना है। तो देखो ए ई अगर लाना है तो अभी हमें क्या करना है, इसमें ना इस ट्रायंगल का कॉम्बिनेशन, जो जो ट्रायंगल हमने ले रखा था उसको नहीं, जो बचा हुआ जिसमें देखो मैं जिसमें ये रेड कलर का कर देता हूँ मार्क स्टार, ये इस, इस ट्रायंगल का कॉम्बिनेशन लेकर के हमें चलना है, तब जाकर के आपका सवाल जो है इजीली सॉल्व हो जाएगा। कैसे, देखो यहाँ से अगर आप देखो, मैं पहले इसका कॉम्बिनेशन बना देता हूँ। देखो ए ओ ए ओ और ओ ई का कॉम्बिनेशन बनाता हूँ। देखो यहाँ पर ए ओ का स्क्वायर और माइनस ओ ई का स्क्वायर बना दिया मैंने। देखो ए ओ और ओ ई का बनाऊंगा तो ये ट्रायंगल हो जाएगा, ए ओ और ओ ई का बनाया मैंने, ये ट्रायंगल हो गया। उसके बाद देखो इस वाले ट्रायंगल में आपको ओ एफ और बी एफ का बनाना है, तो देखो ओ एफ, नहीं, ओ एफ और बी एफ का बनाना है ना यहाँ पर, तो देखो यहाँ पर आपको बी एफ चाहिए, तो यहाँ पर ओ एफ, ओ एफ ये वाला, ये वाला ट्रायंगल का आपने यूज कर रखा है, इसका यूज करना है अभी आपको, तो ओ एफ और बी ओ या फिर ओ बी कह दो। तो यहाँ पर क्या बचा, ओ बी का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर और माइनस ओ एफ का स्क्वायर। देखो ओ एफ का स्क्वायर, ओ एफ का स्क्वायर, देखो इन दोनों का कॉम्बिनेशन बना दिया मैंने, इसका और इसका बना दिया, तो रह कैसे गया, आप लिख दो यहाँ पर ओ सी का स्क्वायर और माइनस ओ डी का स्क्वायर, ठीक है। अब ये रह गया। और मैंने ऐसा क्यों करा, क्योंकि हमें अभी दूसरे जिसमें मैंने रेड कलर का स्टार बना रखा है ना, इस ट्रायंगल का लेना है आपको। ये मैंने क्यों लिया, देखो इस, मगर मैंने इन दोनों का कॉम्बिनेशन बनाया, इन दोनों का बनाया और इन दोनों का बनाया, इन दोनों से आपका जो है आंसर कुछ और ही आएगा। देखो अगर मैं स्टार वाले ट्रायंगल में आऊँ, इस वाले ट्रायंगल में आऊँ, तो ये इसका हाइपोटेनस क्या है, ए ओ, तो ए ओ का स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, इक्वल टू क्या हो जाएगा, ओ ई का स्क्वायर और प्लस ए ई का स्क्वायर होगा इस वाले ट्रायंगल में। इस वाले ट्रायंगल में Pythagoras Theorem अगर आप यूज करोगे तो हाइपोटेनस का स्क्वायर प्लस ओ ई का स्क्वायर और ए ई का स्क्वायर होगा। अब देखो अगर यहां से आपको क्या करना है, ए ई का वैल्यू निकालना है, ए ई का वैल्यू निकालना है तो क्या हो जाएगा, ए ओ का स्क्वायर और माइनस ओ ई का स्क्वायर होगा, ए ओ का स्क्वायर माइनस ओ ई का स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा ए ई का स्क्वायर आएगा। तो यहाँ यही चीज देखो ए ओ और ओ ई, ए ओ और ओ ई, इसलिए मैंने लिखा है यहाँ पर। तो यहाँ पर आ गया आपका क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका ए ई का स्क्वायर। दूसरे जस्ट अपोजिट ट्रायंगल में हमें चले जाना है, ठीक है। इस ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल में आ जाएगा आपका बी एफ का स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा प्लस बी एफ का स्क्वायर। और इस ट्रायंगल में क्या आ जाएगा, देखो इस ट्रायंगल में हम थे तो इस ट्रायंगल में क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका सी डी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर। और यही चीज़ आर एच एस में हमें करना था, इन दोनों को मिलाकर ये ए का स्क्वायर, इन दोनों को ये और इसका सी डी का स्क्वायर। और इधर लिख दो आप एज इट इज जैसा है, ए एफ का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर प्लस सी ई का स्क्वायर, ठीक है। और यही चीज़ आपको क्या करना था, प्रूव्ड करना था, और ये यहाँ पर हो गया, ठीक है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन इजीली समझ में आ गया होगा। आप इसे ध्यान से देखना, दो बार देखना और इजीली समझ में आएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।